Welcome to StudyIQ. My name is Amit and let's discuss the reforms that are required in the Indian higher education. अभी अभी रिसेंटली दिल्ली हाई कोर्ट में एक केस हुआ है अगेंस्ट टू फॉरेन वेबसाइट्स। उसकी वजह से भारत की जो उच्चतर शिक्षा, शिक्षा है यानी कि इंडियन Higher Education है, उसमें किस प्रकार के गवर्नर, Governance, Regulatory reforms की ज़रूरत है, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। जानते हैं कि भारत की इंडियन Higher Education इस समय किस सिचुएशन पर खड़ी है और आगे बढ़ने का क्या रास्ता होना चाहिए। चलिए लेट्स बिगिन। कॉन्टेक्स्ट पहले समझने की कोशिश करते हैं कि यह मुद्दा उठा क्यों है। इन क्लासेस का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप मुझसे ज्वाइन कर सकते हैं। हर क्लास का, हर वीडियो का जो पीडीएफ होता है उस टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया जाता है। Also you can, uh, join me on my social media to connect with me. इस महीने क्या हुआ कि तीन फॉरेन पब्लिशर्स जिनका नाम है एल्जिवर, वाइली और अमेरिकन केमिकल सोसाइटी, इन तीनों सोसाइटी जो कि ये जो तीनों के तीनों पब्लिशर्स हैं ये वर्ल्ड के लार्जेस्ट पब्लिशर हैं एकेडमिक पेपर्स के। इन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में एक कॉपी, कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट का केस दायर किया दो वेबसाइट्स के अगेंस्ट जिनका नाम है लाइब्रेरी जेनेसिस और साई हब, लाइबजेन और साई हब के नाम से। ये जो दोनों वेबसाइट्स हैं ये पूरे विश्व में जितने भी रिसर्च पेपर्स पब्लिश होते हैं उनको फ्री अवेलेबल करा देते हैं, जबकि यही जो रिसर्च पेपर्स जो पब्लिश होते हैं ये पब्लिशर इन्हीं एकेडमिक पेपर्स को पब्लिश करते हैं और फिर इसकी सब्सक्रिप्शन पर यूनिवर्सिटीज को, स्टूडेंट्स को, स्कॉलर्स को सेल करते हैं। तो यानी कि कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट है कि इनकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है जिनको ये पायरेसी करके फ्री में, अ, स्टूडेंट्स को या एजुकेशन इंडस्ट्री को प्रोवाइड करते हैं। And hence the case Delhi high court से ये याचिका दायर की गई है कि इन दोनों वेबसाइट्स का एक्सेस भारत में बैन कर देना चाहिए। ये हमारे स-, अ, आज के जो मुद्दा और मसला है उसके डिस्कशन का सेंटर है। इससे जो ये जजमेंट आएगी कोर्ट की, इससे भारत की आने वाली एजुकेशनल और साइंटिफिक रिसर्च पर क्या इंपैक्ट्स होंगे, क्या रिपरकशंस होंगे, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। Let's start with it. देखिए, पहले तो नाम को याद रखिए, तीन पब्लिशर हैं, एल्जेवर, वाइली और एसीएस। आप ये समझ लीजिए जैसे आप कोई बुक पढ़ते हैं, आ, आपके पास लक्ष्मीकांत बुक होगी या कोई भी आपके पास बुक है, आपको पता है कि उसमें पब्लिशर का नाम कोई और होता है, जैसे टाटा मैग्रॉ हिल हो गया, ऑक्सफोर्ड हो गया। उसी तरीके से एल्जेवर, वाइली और एसीएस विश्व के सबसे तीन बड़े पब्लिशर हैं जो कि एकेडमिक रिसर्च पेपर पब्लिश करते हैं। जैसे अगर कोई स्टूडेंट, कोई छात्र पीएचडी करना चाहता है, डॉक्टरेट ऑफ फिलोसफी पाना चाहता है, तो वो एक ओरिजिनल रिसर्च करता है और वो जो रिसर्च के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो कहीं ना कहीं पर पब्लिश किए जाते हैं। वो जो पब्लिकेशन होती है वो इन ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा होती है। इन्होंने केस दायर किया दिल्ली हाई कोर्ट में दो वेबसाइट साई हब और लाइवजेन को बैन करने के लिए। ये दोनों वेबसाइट्स उन्हीं रिसर्च पेपर्स को इलीगली पायरेट करके प्रोवाइड करा देती है फ्री ऑफ कॉस्ट। फर्क देखिएगा कि ये जो एकेडमिक पब्लिशर्स हैं इनकी कॉस्ट, जो एनुअल कॉस्ट आती है वो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड, हार्वर्ड को भी पचास साठ साठ करोड़ रुपए तक की पड़ती है। वो सारा का सारा डेटा ये दोनों वेबसाइट्स कराती है फ्री अवेलेबल। एंड हेंस इस कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के केस के ऊपर दिल्ली हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट की गई है कि इन दोनों वेबसाइट्स को देश के अंदर बैन कर दिया जाए और एक्सेस नहीं हो पाए, ताकि वो ऐसा ऑर्डर दे दे। इससे हमारी रिसर्च पर क्या फ़र्क होंगे, एकेडमिक आगे क्या फ़र्क आ सकते हैं, साथ ही साथ इसके कॉन्टेक्स्ट में Higher Education का जो Regulatory फ्रेमवर्क है और उसमें किस प्रकार के Regulatory और Governance reforms की जरूरत है, we will talk about it. एक इसी चीज़ से रिलेटेड, ये कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट से रिलेटेड एक पुराना केस है, चार पांच साल पुराने वाला, दिल्ली यूनिवर्सिटी का फोटोकॉपी केस, उसके बारे में और मैं बताता हूं आपको क्या है वो। देखिए, रामेश्वरी फोटोकॉपी सर्विसेज दिल्ली यूनिवर्सिटी में एक फोटोकॉपी की दुकान है। ये बेसिकली कोई भी जो इंटरनेशनल बुक्स होती थी, कोई भी बुक्स होती थी, कोर्स की बुक होती थी, उसकी फोटोकॉपी करके स्टूडेंट्स को दे देते थे। तो कुछ publisher, Oxford University Press, Cambridge University Press और टेलर एंड फ्रांसिस, इन सब ने मिलके इसके अगेंस्ट केस किया कि ये जो काम कर रही है इलीगल है। भाई एक किताब है, बड़ी महंगी किताब है, दस हज़ार रुपये की किताब है, उसकी फोटोकॉपी करके ये स्टूडेंट्स को दे देते थे तो दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये की फोटोकॉपी हो जाती थी। बोलते ये पायरेसी है। दिल्ली हाई कोर्ट ने उस समय इस जजमेंट में ये दिया कि photocopy of copyrighted book at university campus is done for the students. तो कोई कमर्शियल पर्पस के लिए नहीं है, कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन के लिए नहीं है, बल्कि वो स्टूडेंट्स अपने खुद के कोर्स के लिए वो फोटोकॉपी करा रहे हैं, तो ये कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट में काम नहीं होगा। इसमें स्पेसिफिकली स्पीकिंग कोर्ट ने जो सोशल गुड है उसको प्राइवेट प्रॉपर्टी के ऊपर रखा गया। भाई प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो, बुक्स जो है legally speaking Oxford University, Cambridge University Press की प्राइवेट प्रॉपर्टी है, कॉपीराइटेड है कि सिर्फ वही बेच सकते हैं और उनको हक भी है उसको कमर्शियलाइज करने का। हावेवर क्योंकि स्टूडेंट्स उसको कमर्शियली यूज नहीं करते हैं, उस फोटोकॉपी को, उसको कहीं सेल नहीं करते हैं और सिर्फ अपने पर्सनली यूज के लिए करते हैं, तो जो सोशल गुड था एजुकेशन का उसको ऊपर रखा गया इसके लिए। ये केस काफी पुराना है, अराउंड पाँच छह साल पुराना। इसी केस से रिलेटेड अब आज देख सकते हैं कि सिमिलर सा केस आप ये लाइवजेन और साई हब के साथ मिला हुआ है। लाइवजेन के बारे में वैसे बता देता हूं, जिस भी बुक के जो पीडीएफ तुम ढूंढ रहे हो और नहीं मिल रहे हैं, नाइन्टी परसेंट चांस है कि इस वाली वेबसाइट पर मिल जाएंगे। जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बुक्स होती हैं, कईयों के पीडीएफ आपको नहीं मिलते हैं, मोर और लेस यहाँ पे मिलने की संभावना रहती है।
साई हब पर रिसर्च पेपर, अ, जो पी एच डीज के होते हैं, आई आई टीज़ के, आई आई एम्स के, उनके मिलने की ज़्यादा संभावना होती है। चलिए अब बात करते हैं, ऐसे में क्या होगा। ये डिसीजन अभी आया नहीं है, दिल्ली हाई कोर्ट के पास केस है, उस डिसीजन से कई सारी चीज़ें, अ, डिसाइड हो सकती है। एक बात ध्यान रखिए कि they are within their legal rights to do that. तो एल्जाइवर है, वाइली है, ए सी एस है, उनका एक बहुत स्ट्रिक्ट टर्म्स में देखा जाए तो लीगल केस है। क्यों? क्योंकि एक तरीके की पायरेसी है ये, परंतु इससे आगे क्या होगा वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी हो जाता है। शिक्षा जो होती है वो कोई प्रिविलेज नहीं होता और ना ही फेवर होता है। कहने की बात है कि भाई ऐसा नहीं है कि जिसको शिक्षा मिली हुई है, शिक्षा प्रिविलेज है कि भाई मिलनी ही चाहिए, मेरा प्रिविलेज है, ऐसा नहीं है। शिक्षा बेसिकली एक बेसिक ह्यूमन राइट है, इसके बिना इनइक्वालिटी बढ़ती ही रहेगी रहेगी। Indeed for the defence of society there is only one thing that exists with people and that is education. It is not a privilege, it is a right, it is actually the most basic human right that can actually come. कभी कभी हमें लगता है कि शिक्षा शायद लग्जरी है, food is a basic human right, food is one basic human right, however उसी तरीके से शिक्षा भी है। Religious fanaticism, violence, superstition, fatalism, इन सबको हटाने के लिए हमें शिक्षा की जरूरत पड़ेगी। शिक्षा के बिना काम नहीं चलेगा। हम पहले एक बार देखते हैं कि शिक्षा में, भारत में शिक्षा का Regulatory फ्रेमवर्क क्या है। Higher Education का फोकस रहेगा Higher Education, ना कि प्राइमरी और सेकेंडरी। उसके बारे में आज हम बात नहीं कर रहे हैं। हायर प्राइमरी मतलब कि पांचवी क्लास से पहले का, सेकेंडरी मतलब पांचवी से बारहवीं क्लास तक की जो शिक्षा पद्धति होती है, प्राइमरी सेकेंडरी। Higher Education यानी कि जो कॉलेज में स्टार्ट हो जाती है, ट्वेल्थ क्लास के बाद जो एजुकेशन है उसको Higher Education कहा जाता है, जिसमें ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएशन, पीएचडीज आती है। इसमें इस वाली स्लाइड से बेटर आप शायद यहां पे देख सकते हैं कि टोटल तीन काम है एजुकेशन में। सबसे पहले पॉलिसी मेकिंग। पॉलिसी बनाई जाती है department of higher education, ministry of HRD. ये जो मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज होती है, ये सबसे ज्यादा सीनियर मंत्रालय है भारत के अंदर शिक्षा के पॉलिसीज बनाने का। तो जो भी शिक्षा कौन सी होनी चाहिए, कैसे कोर्सेज होने चाहिए, कैसे सारा के सारा शिक्षा पद्धति चलेगी, कैसे स्टूडेंट्स हमें आगे के हम ह्यूमन कैपिटल बनानी है, that is decided by ministry of human resources development. इसके साथ साथ इंडियन यूनिवर्सिटीज की association, central advisory board of education, state council of higher education, primary और सेकेंडरी एजुकेशन के लिए भी ये है पॉलिसी मेकिंग बॉडीज। इसके अलावा एक रेगुलेशन, अब पॉलिसी बन गई, साथ में जो अब कॉलेजेस हैं, I I Ts, I I Ms, universities, state colleges, central universities, private colleges, deemed universities, जो ये सब है उन सबको रेगुलेट भी करना पड़ता है। उन सबको रेगुलेट करती है university grants commission. It's a body जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर आती है, परंतु एक ऑटोनॉमस बॉडी है। ये अलग-अलग organisation, C S I R, I C, I, I C S S S R, I C M R जैसे कुछ, ये मेडिकल रिसर्च के लिए है, ये साइंटिफिक रिसर्च के लिए है, ए आई सी टी, एम सी आई, अलग-अलग बॉडीज बनाई गई हैं अलग-अलग क्षेत्रों के लिए। इंजीनियरिंग के लिए एक है, एक मेडिकल के लिए है, एक साइंटिफिक रिसर्च के लिए है, एक मैनेजमेंट के लिए है। अलग-अलग बॉडीज रेगुलेट करती हैं उन सब चीज़ों को। और उसके बाद स्टेट कॉलेजेस के लिए भी स्टेट रेगुलेटर्स अलग से होते हैं। इसके साथ-साथ दो और इंपॉर्टेंट बॉडीज हैं, एक्रेडिशन बॉडी।
एक्रेडिशन मतलब भाई कि आप उस क्वालिटी का, अब कहीं पर कोई कोर्स है, कोई कॉलेज है, तो उस कॉलेज को एक्रेडिट भी करना पड़ता है कि ये भी मानना पड़ता है कि आप जो कह रहे हैं क्या आप उसी क्वालिटी की चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। वो मिलता है नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रेडिशन से and national assessment and accreditation council से। ये दोनों की दोनों जो बॉडी हैं ये मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर आती हैं और ये कोर्सेज और कॉलेजेस को एक्रेडिट करती है। नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रेडिशन सिर्फ कोर्सेज को एक्रेडिट करता है और national assessment and accreditation council courses and colleges दोनों को एक्रेडिट करता है। कहने का क्या मतलब हो, जैसे आप कहीं पर डिप्लोमा करना चाहते हैं किसी चीज का, अब वो जो डिप्लोमा है अगर वो एक्रेडिटेड डिप्लोमा है, यानी कि उसको इस बात की स्टैंप लगी हुई है कि उसकी क्वालिटी और वो एक पर्टिकुलर रेगुलेशन और अच्छा सिस्टम फॉलो करता है, तो आपको यकीन रहेगा कि ये कोर्स करने से आपको मार्केट में स्किल्स डेवलप होंगी and you will be able to get a job. So ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉडी है। ये Regulatory फ्रेमवर्क है भारत में Higher Education से संबंधित। एक पॉलिसी मेकिंग बॉडीज जिसकी सबसे टॉप पे है ministry of human resources development, दूसरी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, वो भी एम ओ एच आर डी का ही पार्ट है, और उसके बाद एक्रेडिशन बॉडीज, वो भी M O H R D का ही पार्ट है। रेगुलेटर्स मिलकर चलाते हैं। भारत में जो Higher Education है वो विश्व में तीसरे लार्जेस्ट डोमेन पे है। सबसे नंबर पर यूएसए है, सेकंड नंबर पर चाइना है और उसके बाद भारत है। भारत में इस समय हजार से भी ज्यादा, अप्रॉक्सीमेटली एग्जैक्ट नहीं है, हजार से भी ज्यादा यूनिवर्सिटी हैं, जिसमें से इंपॉर्टेंटली चौवन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं और 416 स्टेट और उसके अलावा डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं। मोर इंपॉर्टेंटली स्पीकिंग, भारत में 159 इंस्टीट्यूट्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस है। नाम सुने होंगे आपने, I I Ts, I I Ms, AIIMS, N I Ts. ये वो इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि इंडियन शिक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। They are centres of excellence, इनकी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत हाई है, इसीलिए इनको स्पेशल दर्जा दिया जाता है, इनको स्पेशल ध्यान दिया जाता है, फंडिंग मिलती है ताकि इनकी और प्रोग्रेस होते रहे। भारत में जो Higher Education का ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है वो है 27%, यानी कि भारत में कॉलेज जाने वाले जो बच्चे हैं वो 27% है। ग्रॉस एनरोल और एनरोलमेंट रेशियो तब निकाला जाता है तो जो 18 साल से 23 साल के बच्चे होते हैं उनमें से कितने बच्चे कॉलेज जाते हैं, तो आ जाएगा ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो। सो जितने भी 18 से 23 साल के बच्चे हैं, सपोज कीजिए 100 हैं, तो देखा जाएगा कि उनमें से 27 बच्चे ही कॉलेज जा रहे हैं, वरना फिर या तो फिर 12वीं के बाद स्कूल छोड़ दिया, 10वीं के बाद छोड़ दिया, 8वीं के बाद छोड़ दिया। ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो इस समय थोड़ा सा कम है अगर आप नोटिस करोगे तो। हेंस Higher Education reforms की जरूरत है, क्योंकि अगर ह्यूमन कैपिटल बढ़ाना है, अगर देश को आगे बढ़ाना है, तो शिक्षा सबसे पहले जरूरत पड़ेगी। Higher Education में चैलेंजेस बड़े सारे से, ओवरआर्किंगली स्पीकिंग फाइनेंसिंग के, पैसा नहीं है, money is an important one, enrolment सिर्फ 27% है, एक्रेडिशन, एक्रीडिशन की जो बॉडीज हैं वो एक्रेडिट तो करती है, परंतु उसके बावजूद भी कई प्रकार के करप्शन और इनएफिशिएंसी एग्जिस्ट करती है। आपने देखा होगा अपने चारों तरफ कि बड़े सारे से कॉलेजेस, इंजीनियरिंग कॉलेजेस पिछले दस दशक में बन गए थे और लाइन वाइज दो सौ, तीन सौ, चार सौ कॉलेजेस बन गए जिनकी बिल्डिंग होती है लेकिन वहां पर स्टाफ नहीं होता है, इंफ्रा नहीं होता है। वो जो एक्रेडिटेशन की प्रॉब्लम है, that is a very big problem. फिर क्वालिटी, भाई कॉलेज सिर्फ और सिर्फ उससे बिल्डिंग से नहीं चलता है, उसके अंदर क्वालिटी टीचर्स से, सपोर्ट से, फिनेंसेस से, रिसर्च से काफ़ी लॉन्ग प्रोसेस से आती है, विच इज़ क्वाइट लैकिंग। हमारे यहाँ पे आई आई टीज़ हैं, आई आई एम्स हैं, जो कि वर्ल्ड के टॉप इंस्टीट्यूट्स में आते हैं, परंतु उसके बावजूद भी जब टॉप 500 की यूनिवर्सिटीज़ रैंक होती है तो हमारे सिर्फ दो, तीन, चार, पाँच कॉलेजेस ही उसके अंदर इंक्लूड हो पाते हैं, बहुत ज़्यादा हाई नहीं है। टॉप हंड्रेड में सिर्फ दो हैं, टॉप 500 में सिर्फ दस पंद्रह ही है। एंड पॉलिटिक्स, करप्शन पॉलिटिक्स की वजह से भी हमारी Higher Education पर कई सारे चैलेंजेस हैं। इन ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को Higher Education पे लगाने के लिए सबसे पहले जो ये साइहब और लाइबजेन के अगेंस्ट जो ये लिटिगेशन आई है, इससे हमें पता होना चाहिए कि जो नॉलेज है उसकी कंट्रोल और Governance किसके पास एग्जिस्ट करती है। लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो पायरेसी नहीं होनी चाहिए, and there is a possibility कि दिल्ली हाई कोर्ट उसको बहुत स्ट्रिक्ट वर्ड टू वर्ड अगर लीगल टर्म्स पे पढ़ेंगे तो वो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के तहत हो सकता है ये बैन भी हो जाए। बट that would mean कि जो नॉलेज है, अकेडमिया की जो नॉलेज है, एकेडमिक्स की जो नॉलेज है, उसका कंट्रोल और Governance कुछ प्राइवेट पब्लिशर्स के हाथ में चल गया। इस समय हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है, वी हैव टू थिंक कि ये कंट्रोल और Governance किसको देना है। ये जो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स इस समय Higher Education पर लगाने हैं, ये बहुत ही इंपेरेटिव बन गया। ग्लोबल स्टैंडर्ड्स का मतलब है कि वो क्वालिटी, वो Governance की क्वालिटी और ऑटोनॉमी जो कि इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन हार्वर्ड, कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड उनके बारे में, उनके ऊपर लगती है, वही बेसिकली भारतीय यूनिवर्सिटीज में भी अप्लाई होनी चाहिए। अब आपने हार्वर्ड, कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड का नाम सुना हुआ है, इवन दो हम में से कोई भी बाहर विदेश नहीं गया है। इतनी इंपॉर्टेंट और इतनी बड़ी और इन्फ्लुएंशियल यूनिवर्सिटीज हैं क्योंकि उनकी जो लेगेसी है ऑटोनॉमी की कई सालों, कई सदियों में बनी है। भारत के इसी प्रकार के कॉलेजेस जो कि ऑल ओवर इंटरनेशनली इन्फ्लुएंशियल और पॉपुलर हों, उनके लिए ज़रूरत होगी वो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को अप्लाई करना। अब सवाल यह है कि वो जो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिकन और यूरोपियन स्टैंडर्ड्स को उनको अंधाधुंध अप्लाई नहीं करना है, बल्कि उनको स्पेसिफिकली जो साउथ, ग्लोबल साउथ यानी कि डेवलपिंग कंट्रीज, जब आपसे ये जब आप कहीं शब्द सुने ग्लोबल साउथ और ग्लोबल नॉर्थ, देखिए ग्लोबल साउथ कहने का मतलब दक्षिण नहीं होता है, बेसिकली ये वो कंट्रीज होती हैं जो कि डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं।
अगर आप नोटिस करोगे वर्ल्ड के मैप पे इन जनरल जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो प्राइमरली नदर्न हेमिस्फीयर में है, अमेरिका और यूरोपियन, इन दोनों को ही काउंट करेंगे तो। और जो नौ जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो ज़्यादातर स्पीकिंग दक्षिण में है, पूरा का पूरा साउथ अमेरिका, पूरा का पूरा अफ्रीका और साउथ एशिया। तो एक जनरल टर्म बना हुआ है ग्लोबल साउथ। ग्लोबल साउथ कहने का मतलब है वो कंट्रीज जो कि मिडिल इनकम कंट्रीज होती हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज है, फुली डेवलप्ड नहीं है। तो जो ग्लोबल साउथ यानी डेवलपिंग कंट्रीज की जो नीड एंड रिक्वायरमेंट है वो एग्जैक्टली अमेरिकन या यूरोपियन स्टैंडर्ड्स जैसी नहीं हो सकती है, बल्कि उन्हें समय के साथ या टाइम के साथ उनको मॉड्यूलेट भी करने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि उनके जो पैरामीटर्स हैं अमेरिकन और यूरोपियन के कई बार हमारे एजुकेशनल सिस्टम से नहीं मैच करते हैं। ये एक सवाल उठता है कि ये जो global standards to higher education है कि ये कैसे अप्लाई किए जाएं इंडिया में। Why are we discussing this? क्योंकि अगर ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को अप्लाई किया जाए अमेरिकन और यूरोपियन के, तो वाइली, एसीएस और एल्सेवियर के अकॉर्डिंग लाइबजेन और साई हब दोनों की दोनों ब्लॉक हो जानी चाहिए कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट पे, क्योंकि copyright infringement is one global standard जो कि यूरोपियन यूनिवर्सिटीज में आसानी से लगाया जा सकता है, डिपेंडिंग, क्योंकि वहां पे इस प्रकार का सिस्टम एग्जिस्ट करता है, पेइंग कैपेसिटी, फाइनेंशियल कैपेसिटी है। However the same thing when applied to south is impossible. ये दोनों लाइब्रेरीज को जो कि इस समय फ्रीली अवेलेबल है, बैन करने से भारत की एकेडमिक और रिसर्च पर बहुत बड़ा इशू बैठ सकता है, क्योंकि हमारी जो यूनिवर्सिटीज हैं इन पब्लिशर्स की जो एनुअल फीस है उसको अफोर्ड नहीं कर पाएंगी, नहीं कर सकती हैं। इंडिविजुअल रिसर्च और स्कॉलर तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते हैं, ऑलमोस्ट नहीं कर सकते हैं। आगे बताऊंगा, भारत सरकार का एक प्लान है कि इन सब पब्लिशर्स की सब्सक्रिप्शन लेके जो भी इनकी रिसर्च है उनको ओपनली अवेलेबल कराएं, लेकिन वो जो पूरा, जब भारत सरकार भी इन सबको सब्सक्राइब करेगी सारी पब्लिशर्स को, मैगजीन्स को, तो भी साल का खर्चा 250 से 300 करोड़ का हो सकता है। So you can understand how big this is. ठीक है, इसीलिए जरूरत है सबसे पहले Higher Education पर और बड़े कॉन्टेक्स्ट और कॉम्प्रिहेंसिवली समझते हैं Regulatory और Governance reforms का। हमारे यहाँ पे जो Regulatory मेन जो बॉडी है उसका नाम है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। सबसे पहले इन चीजों को रीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा और जो डिफरेंट Higher Education रेगुलेटर हैं, यूजीसी हो गया, एआईसीटीई हो गया, एनसीटीई हो गया, इनको मर्ज करो ताकि एक सिंगल विजन मिल सके, इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन हो सके इन सब के बीच में। अभी सब अलग-अलग है, एक अलग इंजीनियरिंग वाली अलग चलती है, मेडिकल वाले अलग, मैनेजमेंट वाले अलग, अपना अपना श्रद्धा अनुसार। यूजीसी एक्ट को अमेंड भी करके उसको लेजिस्लेटिव बैकिंग देनी चाहिए। इस समय जो यूजीसी है वो नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैट्यूटरी नहीं है। अगर उसको स्टैट्यूटरी स्टेटस यानी कि लॉ के द्वारा लॉ का बैकअप मिल जाएगा तो वो एक ज्यादा स्ट्रांग बन पाएगी। उसके बाद allow foreign institution to operate joint degree programme with Indian institution. जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, हार्वर्ड हो गई, ऑक्सफोर्ड हो गई, कैम्ब्रिज हो गई, उनको अलाउ करना चाहिए भारतीय यूनिवर्सिटी के साथ ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन में कुछ कोर्सेज प्रोवाइड करने के लिए, ताकि हमें उनकी एक्सपर्टीज और उनकी क्वालिटी के से सीखने को मिले और वो यहाँ पे भी आ जाए। Link university grants to performance. University grants to performance यानी कि जो यूनिवर्सिटी को पैसे मिलते हैं, किसी कॉलेज को फंड मिलती है सरकार की तरफ से, वो उनकी परफॉर्मेंस से अटैच हो जानी चाहिए कि जितने बेहतर परफॉर्म करेंगे आप, पैरामीटर्स पर डिसाइडेड पैरामीटर्स होंगे, उनके बेसिस पर आपको ग्रांट्स दी जाएगी। एंड वाइस चांसलर्स ऑफ जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमने पढ़ा हाई, Higher Education के चैलेंजेस में पांचवा क्या था, पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स में क्या होता है, जो वाइस चांसलर होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के, वो पॉलिटिक्स से, करप्शन से सेलेक्ट किए जाते हैं। वो जो है वो ट्रांसपेरेंट मैनर से सेलेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। व्हेनेवर आप कहीं पे क्वेश्चंस लिख रहे हो Regulatory और Governance reforms पे, ये चार से पांच पॉइंट आप लिखेंगे तो you will get really high, मतलब काफ़ी कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव लिखेगा। इसके साथ साथ और कंटिन्यू, बड़ा आंसर आ जाए, ऐसे लिखना पड़ जाए, broaden the scope, scope of massive open online course and open distance learning to provide access of quality education beyond geographical boundaries. MOOC, MOOC. MOOC का मतलब होता है massive open online course. StudyIQ is one version of MOOC, right? हम ऑनलाइन कोर्सेज आपको प्रोवाइड कराते हैं यूट्यूब पर free of cost, massive open online course, कोई भी देख सकता है, ऑनलाइन है। इसी तरीके से जो यूनिवर्सिटीज में जो क्लासेस हो रही हैं, यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, आईआईटीज में, आईआईएम्स में, the same courses shall be made open and online. इसी प्रकार से उनका एक स्ट्रेटेजिक प्लान भी डिसाइड करना चाहिए जिससे वो ग्लोबल यूनिवर्सिटीज़ में आ सके अगले दस सालों में। एमएचआरडी से उनके परफॉर्मेंस को लिंक करके आउटकम्स को लिंक करना चाहिए। The goal of the higher education for that matter in education system is expansion and inclusion. ये जो ऑनलाइन कोर्सेज हैं ये इंक्लूजन और एक्सपेंशन के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। कुछ भी कर लिया जाए, एक आईआईटी सौ, हजार, पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार स्टूडेंट्स को ही पढ़ा सकती है, क्योंकि फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर एक पर्टिकुलर लिमिट पे रखता है। परंतु मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज से वो expansion, the same quality of the teachers can reach to a much wider student base, और उससे इंक्लूजन भी बेहतर हो सकता है। इन सब चैलेंजेस को मीट करने के लिए हमें स्पेसिफिकली पॉलिसी चेंजेस लाने हैं, Regulatory चेंजेस लाने हैं और Governance चेंजेस लाने की जरूरत है। फाइनल बात यह है कि हमें रिफॉर्म्स की तो ज़रूरत है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, परंतु हमें यह भी पता होना चाहिए कि Higher Education की रियलिटी क्या है। Yes, copyright infringement is a very serious issue और इसको रोकना है, परंतु वो जो यूरोपियन स्टैंडर्ड है वो इंडिया में लग जाए वो ज़रूरी नहीं है। हमें अपने अकॉर्डिंग, अपनी नीड्स और रिक्वायरमेंट्स के according will need to bring the reforms to the higher education.
Regulations without facilitation will merely bureaucratize the governance of knowledge. सिर्फ Regulatory बॉडी से कोई फायदा नहीं होता है बनाने का। क्यों? क्योंकि फिर उसके बाद सिर्फ ब्यूरोक्रेसी में चला जाता है। वो रेगुलेशन बना देते हैं कि छह लैब चाहिए, ये ये इक्विपमेंट चाहिए, और सिर्फ ब्यूरोक्रेट, फिर उसके बाद ब्यूरोक्रेसी चलने लग जाती है कि बस ये काम कर लो, जाके देखो छह लैब हैं तो ठीक है, नहीं है तो चले जाओ वापस, नहीं तो उसको कॉलेज को बंद कर दो। फैसिलिटेशन, गवर्नमेंट को एक एक्स्ट्रा स्टेप लेना पड़ेगा जब यूनिवर्सिटीज को, कॉलेजेस को फैसिलिटेट भी करना पड़ेगा ताकि वो गवर्नेंस ऑफ नॉलेज को और आगे बढ़ा सके। विद यूजीसी स्टैंडर्ड्स बढ़ाना चाहती है ग्लोबल लेवल्स पे। प्रॉब्लम क्या है एम्प्लॉयमेंट की? टीचिंग आवर्स बहुत लंबे हैं, स्टूडेंट टीचर रेशियो बहुत बड़ा है। भाई क्लास में, फिजिकल क्लास में स्टूडेंट टीचर रेशियो एक स्टैंडर्ड पर होना चाहिए कि एक स्टैंड, एक टीचर तीस स्टूडेंट्स को ही पढ़ाए। अभी मैं वन ऑन वन आपको पढ़ा रहा हूँ, राइट? अभी पाँच सौ स्टूडेंट बैठे हो तो मुझे पता ही नहीं चलेगा। इस समय मैं आपसे एक दूसरे से सिंगल सिंगल पढ़ा रहे हैं, हमारा रेशियो है वन इज टू वन। हो सकता है दो भी पढ़ रहे हो, दो कौन हो तुम, बातें मत करो और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। लैक ऑफ सबैटिकल्स। सबैटिकल्स का मतलब ये होता है कि कई बार कुछ प्रोफेसर्स होते हैं वो बीच में तीन चार पाँच साल की छुट्टी ले सकते हैं अपने किसी और रिसर्च वर्क के लिए पढ़ाने के अलावा। भारत में इस प्रकार की जो सिचुएशंस है वो एग्जिस्ट नहीं करती है। इंटरनेशनली ये सिचुएशंस बहुत फायदे की होती हैं क्योंकि ये ओरिजिनल रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए वहाँ पर सबैटिकल्स यूनिवर्सिटीज अलाउ करती हैं। रिसर्च ट्रैवल, ये जब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाएंगी तब तक हमारे भारत के उच्चतर शिक्षा के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो ग्लोबल लेवल पर नहीं पहुंच पाएंगे। अब ग्लोबली जो ये गवर्नमेंट्स हैं वो प्रेशर पर आ चुकी हैं पब्लिक इंस्टीट्यूशन पे एक्सपेंडिचर खत्म करके, even the including the educational, and we will need to find a way out of it. Regulating research needs to be replaced with facilitating research, allowing minds to think and gestate. तो रिसर्च को रेगुलेट करने के बजाय फैसिलिटेट करना ज्यादा जरूरी है। लाइबजन और साई हब के ऊपर जो केस है इसके रिजल्ट्स आप इसको फॉलो कीजिएगा, it will be in the news recently, regularly discuss होता रहेगा। इसके रिपरकशंस भी होंगे। Let's see how the government, how the courts figure out and उसको कैसे वो जजमेंट देती है, क्या वो सोशल गुड को दे, फ़ायदा देती है या कोई और प्रकार की इनोवेशन लाके इन सब रिसर्च एंड डेवलपमेंट्स पेपर्स को ईजीली एंड कॉस्ट एक्सेस करा पाएंगी। We will be able to see that. आपको इस क्लास का अगर पीडीएफ चाहिए तो डेफिनेटली मैं आपको इस टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध कराऊंगा। मुझसे बात करने के लिए, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी प्लीज़ आप मुझसे कनेक्ट कीजिए। और कोई आपके दिमाग में सवाल आता हो तो प्लीज़ इस यूट्यूब वीडियो के नीचे कमेंट्स जरूर कीजिएगा। I will read them and I will personally answer them. मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Thank you very much students.